हेलो गाइस, सभी को नमस्कार। Testbook SuperCoaching में आप सभी का स्वागत है और 10 Ki Dahad में आपका अभिनंदन है। क्या हाल चाल है सभी के, कैसे हैं आप सभी? मैं देख रहा हूं लगातार 10 Ki Dahad में आप लोग बहुत प्यार दे रहे हैं और सच में इस प्यार के लिए मैं केवल इतना कहूंगा कि दिल की अनंतरिम गहराइयों से आपका अभिनंदन है और मैं सदैव आपका ऋणी रहूंगा। चलिए, तो आज अपना सर्वनाम का पार्ट टू है, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। तो सर्वनाम में जो आपका प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक सर्वनाम बचे थे, उनका आज पोस्टमार्टम करना है बहुत ही शानदार तरीके से। तो देखते हैं जी आज का कौन सा टॉपिक है अपना। प्रश्नवाचक आज का पहला होगा। मैंने आपको हमेशा बताया कि भैया प्रश्नवाचक सर्वनाम जिसकी शादी हो गई है वो इसके बारे में बहुत अच्छे से जानता होगा, क्योंकि उसकी वाइफ ये सारी चीजें उसको पढ़ा चुकी होगी। कैसे समझिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। और जिनको नहीं सर्वनाम आ रहा है वो जब शादी हो जाएगी जीडी के लेने के बाद, उसके बाद जो क्या हो जाएगा, जैसे जीडी आप क्वालिफाई करोगे उसके बाद ये आपकी पत्नी आपको पढ़ा देगी। कैसे पढ़ाएगी मैं बता रहा हूँ। कह रहा है प्रश्नवाचक सर्वनाम वे सर्वनाम जो प्रश्न का बोध कराते हैं, प्रश्न का बोध कराते हैं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है, ठीक है ना। जो प्रश्न बना देते हैं वाक्य में, कैसे, जैसे आपकी मान लीजिए शादी हो गई, आपकी वाइफ क्या पूछेगी, कहाँ गए थे, किसके साथ गए थे, ठीक है ना, किसके साथ गए थे, किसके साथ गए थे, कौन आया था, कौन आया था, इतनी रात में क्यों आए हो, इतनी रात में क्यों आए हो, ठीक है ना, कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, तो कहाँ हो गया, किसके हो गया, कौन हो गया, क्यों हो गया, ठीक है ना, कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, ठीक है, ये कैसे हुआ, तो कैसे आ जाएगा, कौन आ जाएगा, क्यों आ जाएगा, किसके आ जाएगा, ठीक है ना। ये सब क्या हो गया, बोलो सर ये प्रश्नवाचक सर्वनाम हो गए। क्यों मैंने लिख दिया है, क्यों आ जाएगा, ये सब प्रश्नवाचक सर्वनाम है। अगर आप एग्जाम्पल देखोगे तो आप प्यारे से एग्जाम्पल देख रहे होगे। आपने पूछा कौन गा रही है, आपने कहा कौन गा रही है, नहीं पता साहब कौन गा रही है, मतलब, लेकिन आप पूछ रहे हो कौन गा रही है, मतलब ये प्रश्नवाचक हो गया। कह रहा वाह क्या लाया है, क्या यहाँ पे क्या है, बोलो सर प्रश्नवाचक हो गया। कह रहा किसकी पुस्तक पढ़ी है, ठीक है, किसकी पुस्तक पढ़ी है, वहां क्यों जा रहे हो, क्या बोलेंगे, वहां क्यों जा रहे हो, तो वहां क्यों जा रहे हो, बताओ भैया वहां क्यों जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, तो क्यों आ गया, ठीक है। आपसे पूछेगा किसके साथ जा रहे हो, किसके साथ, किसके साथ गए थे, किसके साथ गए थे, आप छुट्टी बिताने गए थे, किसके साथ गए थे, तो यहाँ पे ये जो किसके क्यों हो गया, यहाँ पे जो किसके हो गया, ये क्या है, बोले सर ये आपका कौन सा है, प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है ना। उसके बाद कहेंगे क्या करने जा रहे हो, तो क्या पूछेगा, क्या करने जा रहे हो, तुम्हारे साथ कौन जा रहा है, ठीक है, क्यों जा रहे हो। आपसे पूछेगा कहाँ जा रहे हो, अगर आपसे पूछ ले भाई कहाँ जा रहे हो, तो आपको बताना पड़ेगा ना कहाँ जा रहे हो। तो आपने देखा कि जो प्रश्न का बोध करा रहे हैं, अर्थात कहाँ हो गया, किसके हो गया, क्यों हो गया, किसकी हो गया, क्या, कौन, ये सब क्या है, बोलो सर प्रश्नवाचक सर्वनाम है। तो जिस वाक्य में ऐसे शब्द आपको मिल जाए वहां क्या होता है, बोलो सर प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। एक चीज और याद रखिएगा, हमेशा लास्ट में क्या लगा होगा, क्वेश्चन मार्क लगा होगा। तो जहां भी आपको लास्ट में क्वेश्चन मार्क मिल जाए समझिएगा ये कौन सा है, बोलो सर प्रश्नवाचक सर्वनाम है, अगर इस विराम चिन्ह का सही प्रयोग हुआ है। बाकी आप ये चीजें आपको याद रखनी जो चीज मैंने बताई है, ये सब के सब क्या है, बोलो सर ये सब के सब प्रश्नवाचक सर्वनाम का बोध करा रही है। किसका बोध करा रही? बोले सर प्रश्नवाचक सर्वनाम का बोध करा रही है, ठीक है। उसके बाद अगला अपना कौन सा पॉइंट आता है? तो बोले सर अगला आता है संबंधवाचक सर्वनाम। इसकी बड़ी शानदार सी ट्रिक होती है, लेकिन सबसे पहले इसको जान लीजिए इसकी परिभाषा क्या है, ट्रिक तो मैं बता दूंगा। कह रहा वे सर्वनाम जो दो पृथक पृथक बातों के स्पष्ट संबंध को व्यक्त करते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहा जाता है। कहोगे सर एकदम समझ नहीं आया, मैंने कहा समझो मैं समझाता हूं। ट्रिक क्या है, जहां भी आ जाए जो, वह, जो सो आ जाए, जिसकी उसकी आ जाए, जितना उतना आ जाए, जैसा वैसा आ जाए, क्या बोलेंगे, जैसा वैसा आ जाए। अब इधर ट्रिक लिख देता हूं, ठीक है ना। जैसे कह दिया जो सो, जहां भी मिल जाए जो सो, जहां भी मिल जाए आपको जैसा वैसा, जैसा वैसा, जैसा करोगे वैसा भरोगे। यद्यपि कहते नहीं, यद्यपि तथापि, यद्यपि तथापि आ जाए, यद्यपि तथापि आ जाए, तथापि तथापि, ठीक है ना। वहां जहां ऐसे मिल जाए, वहां जहां, वाक्य कैसे बनेगा मैं ये भी बताऊंगा आपको। तो वहां जहां मिल जाए, तो ये जहां पे आपको शब्द मिलते हैं ऐसे, वहां क्या होता है, संबंधवाचक सर्वनाम होता है। बड़ी शानदार सी ट्रिक है, एग्जाम्पल समझिएगा, मैं एग्जाम्पल आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये उदाहरण है कुछ आपके। जो पढ़ेगा सो बढ़ेगा, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, ये जितना उतना, ये सब क्या है, जो सो, ये क्या है, बोले सर ये संबंधवाचक सर्वनाम है। जैसे आपसे पूछा गया कि भैया यद्यपि वह बीमार है, क्या बोलेंगे, यद्यपि वह बीमार है, बीमार है, तथापि या फिर भी, तथापि, तथापि विद्यालय गया है, तथापि विद्यालय कहाँ बोलेंगे सर, विद्यालय गया है। तो ये क्या हो जाएगा, बोले सर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, बोले सर यहाँ भी आपका, आप देख रहे होंगे ये जो यद्यपि और तथापि है, कहेंगे सर ये किसका बोध करा रहे हैं, तो बोले सर ये संबंधवाचक सर्वनाम होता है। जैसे आपसे पूछ लिया कि भैया जिसकी लाठी उसकी भैंस, क्या बोलेंगे, जिसकी लाठी, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अच्छा एक चीज और याद रखिएगा, एक चीज और याद रखिएगा, मैं आपको बता दूं, ऐसे जो वाक्य आपके होते हैं ना जिनमें आपका संबंधवाचक सर्वनाम होता है, यही आगे चल करके आपके मिश्र वाक्य में भी गिने जाते हैं। अर्थात कभी आपसे पूछा जाए कि संबंधवाचक सर्वनाम मतलब कौन से हैं, तो बोले सर ये हैं। अगर ऐसे आपको वाक्य मिल जाए और आपसे कभी भी पूछ ले कि भैया इसमें कौन सा वाक्य होगा, तो आप क्या बोलोगे, कहोगे साहब यहाँ पे संबंधवाचक सर्व, आ, क्या बोलते हैं आपका मिश्र वाक्य होगा। इस चीज को याद रखिएगा। यही वाक्य आगे चल करके आपके जब आप अव्यय पढ़ते हो तो समुच्चय बोधक अव्यय भी कहलाते। जब मैं उसका पार्ट लेकर के आऊंगा दस Ki Dahad में, तो ये सारी चीजें आपको वहां से रिलेट करके आपको जब बताऊंगा तब आपको समझ में आएगा यार हिंदी वास्तव में बहुत आसान है। मतलब अभी तो विनय भैया के साथ और आसान हो गई। तो हर एक कॉन्सेप्ट पे ट्रिक है आपकी, हिंदी में सबसे ज्यादा ट्रिक है अगर आप उनका सही से इस्तेमाल कर सकते हो तो, ठीक है। चलिए आगे, और आज का अंतिम ये जो है आपका निजवाचक सर्वनाम है। तो निजवाचक सर्वनाम पहले तो जान लीजिए होता क्या है, देन उसके बाद मैं आपको इसकी भी ट्रिक बता दूंगा और एक एग्जांपल देके एक दो समझा दूंगा, आप आसानी से समझ जाओगे। फिर दुनिया में कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा सर्वनाम से संबंधित, मैं सच बता रहा हूं चुटकियों में आप उसको सॉल्व करोगे, ठीक है। कह रहा वे सर्वनाम जिन्हें बोलने वाला क्या करता है, बोलने वाला स्वयं अपने लिए प्रयुक्त करता है। अगर नहीं समझ पाए तो फिर से समझिएगा।
कर्ता द्वारा कोई भी काम जब अपने लिए किया जाता है या स्वयं के द्वारा किया जाता है या खुद किया जाता है या अपने आप किया जाता है, वहां पे क्या होता है? बोले सर वहां पे निजवाचक सर्वनाम होता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब इसकी ट्रिक क्या होती है समझेंगे। कहीं भी आ जाए अपने आप, ये ट्रिक है आपकी, बड़ी शानदार सी ट्रिक है, समझिएगा। किसी भी वाक्य में कहीं भी क्या मिल जाए, किसी भी वाक्य में कहीं भी मिल जाए अपने आप, स्वयं, खुद, स्वतः और निज, तो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर ये आपका कौन सा हो जाएगा? बोले सर ये निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है, जैसे आप शब्द आता है आप, तो ये जब आप अपने लिए प्रयोग किया जा रहा हो, ये जो आप शब्द है ये किसके लिए प्रयोग किया जा रहा हो, ये अपने लिए प्रयोग किया जा रहा हो, अपने लिए, तब वहां पे क्या होगा? बोले सर आप भी आपका कौन सा हो जाएगा? निजवाचक सर्वनाम होगा। अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो बड़ा प्यारा सा एग्जाम्पल है, जैसे आपने सुना होगा, आप भला, आप भला तो जग भला, आप भला तो जग भला, जग भला। यहां पे ये जो आप शब्द का प्रयोग हुआ है, कह रहा भैया आप भला तो जग भला, मतलब आपका जो प्रयोग हुआ ये किसके लिए हुआ है? बोले सर ये अपने हुआ, अपने लिए हुआ है, ये अपने आप के लिए हुआ है। तो आप भला मतलब अपने आप भले हो तो जग भला हो जाएगा। इसका मतलब यहां क्या हो गया? बोले सर यहां भी आपका निजवाचक सर्वनाम हो गया। ये तो हो गई पहली बात। अब कुछ इसके एग्जाम्पल्स हैं जो आपके सामने मैं दे रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। आज ये बड़ा छोटा सा सेशन होगा, लेकिन इस छोटे से सेशन में आपके क्वेश्चन कभी गलत नहीं होंगे। तो सर्वनाम दो पार्ट में मैंने खत्म कर दिया और उम्मीद करता हूं बड़े अच्छे से समझ में आई होंगी सारी चीजें। आज मैं होमवर्क भी आपके लिए लेकर के आया हूं और इस होमवर्क का जिसने भी आंसर सही दे दिया मैं समझ जाऊंगा कि भैया आप सर्वनाम समझ गए हैं बहुत अच्छे से। इसीलिए जितने लोग भी आप देख रहे हो, आपसे एक रिक्वेस्ट है मेरी, इसका होमवर्क का जो है आंसर जरूर दीजिएगा, ताकि उससे मुझे ये पता चल पाएगा कि आप आंसर कैसा दे पा रहे हो और क्या-क्या चीजों की कमी है। एक एक बच्चे से मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं, एक एक भाई बहन से रिक्वेस्ट करता हूं, तो आंसर उसका जरूर दीजिएगा। दूसरी ये बात है, जो आंसर इसका जो एक्चुअल आंसर होगा उसको मैं कमेंट बॉक्स में पिन करा दूंगा, तो आसानी से वहां देख सकते हो या नेक्स्ट में समझा दूंगा। कह रहा है मैं अपने अपना खाना स्वयं बना रहा हूं। अब किसका खाना? अपना खाना। और यहां क्या लिख रहा है? बोले सर स्वयं बना रहा हूं। ये क्या हो गया? बोले सर ये निजवाचक सर्वनाम हो गया। कौन सा सर्वनाम है? बोले सर निजवाचक सर्वनाम है। अब कैसे पहचाना भैया निजवाचक सर्वनाम है? तो आपने देखा निजवाचक सर्वनाम, आपने देखा यहाँ पे क्या है, तो बोले सर आपने यहाँ पे देखा कि भैया यहाँ पे स्वयं है। कहते हैं मैं खुद पर आस्था रखता हूं, तो यहाँ पे खुद शब्द आ गया, ये क्या है? निजवाचक सर्वनाम है। अच्छा, कभी कभी कुछ शब्द आ जाते हैं, जैसे अभी यहाँ पे बता देता हूं, एक शब्द आ जाता है निज, मैंने क्या बताया, तो निज भी आ जाएगा। अगर निज शब्द का प्रयोग होता है तब भी वो अपने लिए ही, मतलब यहाँ पे भी आपका निजवाचक सर्वनाम ही होगा, ठीक है। जैसे मैंने कहा यहाँ पे एक और शब्द लिख देता हूं, ठीक है ना, मैं उस काम को, मैं उस कार्य को, कार्य को स्वतः समझ लूंगा, स्वतः, स्वतः कर लूंगा, स्वतः कर लूंगा। अगर ऐसे कह दिया मैं उस कार्य को स्वतः कर लूंगा, तो आपने देखा यहाँ पे ये जो शब्द प्रयोग हुआ है स्वतः, आप जैसे ही समझे कि यार ये क्या है, करता है, और कर्ता कोई काम अपने द्वारा कर रहा है, यहाँ पे ये करता है, ये अपने द्वारा कर रहा है, यहाँ पे ये करता है, यहाँ पे अपने द्वारा कर रहा है, बोले सर ये कौन सा हो गया, निजवाचक सर्वनाम हो गया। तो जहां भी कुछ शब्द आ जाए अपने आप, स्वयं, खुद, स्वतः, निज, यहाँ पे हमेशा आपका निजवाचक सर्वनाम होता है, ध्यान रखिएगा। जैसे कभी-कभी कह देता है कि किसान अपना कार्य खुद करता है, किसान अपना कार्य स्वयं करता है, किसान अपना काम स्वतः करता है, किसान अपना कार्य जो है वो क्या बोलेंगे अपने आप करता है, तो बोले सर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कहेंगे सर यहाँ भी आपका निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। सभी लोग ध्यान रखिएगा। बोलो क्लियर है? अच्छा जी, अब आता है आपका होमवर्क। ये आपका होमवर्क है और मैं सबसे उम्मीद करता हूं, एक रिक्वेस्ट करता हूं, हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस क्वेश्चन का आंसर आप सब लोग दोगे। यहां पे ये क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा समझिएगा और सब लोग इसका आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है किस वाक्य में मध्यम पुरुष का प्रयोग किया गया है या मध्यम पुरुष का प्रयोग हुआ है, यह आपको बताना है। कह रहा आप भला तो जग भला, यह कार्य मैं, यह कार्य मैं, यहां पे ऐसे लिखेंगे, यह कार्य मैं आप ही कर लूंगा, ऐसे समय में आप साथ ना दोगे तो और कौन देगा, अपने से बड़ों का आदर करने, करना चाहिए, अपने से बड़ों का आदर करना चाहिए। इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अभी करना चाहिए, अपने से बड़ों का आदर करना चाहिए, इसमें कौन सा होगा बताइएगा, ठीक है। मेरी डेली क्लास होती है SSC GD के लिए तीन बजे, आप सबको पता है, सेम चैनल पे, इसी चैनल पे जब आप लाइव वाले सेक्शन में जाओगे या playlist में जाओगे तो वहां पे मैंने playlist भी बना दी है, और जो क्लास आपकी तीन बजे होती है इसी के डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरा लिंक का जो है playlist का लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर के सारी क्लासेस देख लो। लगभग चौबीस क्लासेस हो गई हैं, ठीक है ना, और सारी आपकी मुहावरे की मैराथन भी हो गई और टॉपिक वाइज भी आपका सैटरडे को चल रहा है, वो पूरी एक playlist में आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। वहां से आप डेली तीन बजे, ये मेरी क्लास होती है डेली तीन बजे, आप वहां से कर सकते हैं। ज्यादा और अधिक जानकारी के लिए मैं बता दूं कि यहाँ पे ये जो आपका चैनल है इसका नाम है at the rate Vinay sir underscore testbook, चाहे तो आप इसको स्कैन कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली जो क्लासेस होती हैं उनकी PDF, डेली जो क्लासेस होती हैं उनकी अपडेट, उनका लिंक, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगी। फिर वो चाहे दस Ki Dahad हो, चाहे वो आपकी तीन बजे वाली क्लास हो या अदर कोई क्लास हो, जैसे यूपी से रिलेटेड हो गई कोई क्लास, मान लीजिए रेडियो ऑपरेटर की है या आर ओ आर ओ की, वो सारी की सारी डिटेल, सारी की सारी PDF आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाती है। तो उम्मीद करता हूं ये वाला सेशन आपको, छोटा सा सेशन आपको बहुत प्यारा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो मैंने होमवर्क आपको दिया है उस होमवर्क को एक बार और स्क्रीनशॉट देख लीजिए, ले लीजिए अगर नहीं ले पाए हैं। इस होमवर्क का आंसर मैं सबसे एक एक मेरे भाई और बहन से चाहता हूं कि इस होमवर्क का आंसर सभी लोग दीजिए। ओके जी, तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक वाला बटन दबा दीजिएगा और क्लास अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आपका, सभी को बहुत बहुत अभिनंदन। सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay, thank you so much सभी को, बाय बाय, टेक केयर। अगली क्लास जो मैं लेकर के आ रहा हूं वो आपकी क्रिया की होने वाली है, तो जिनको क्रिया में सकर्मक क्रिया, कर्मक क्रिया, तात्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, इन सबसे क्वेश्चन आपके बनते हैं, तो जिनको भी इसमें दिक्कत है आप लोग शेयर कर सकते हो क्लास को, आप लोग पढ़ सकते हो। ये दस Ki Dahad में पार्ट वाइज में पूरा व्याकरण भी कराने वाला हूं, उसके बाद आपका बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली। Okay, thank you so much, bye bye सभी को।